छार कंटेश्टन जो इस हफते घर से बेकर होने के लिए नोमिनेट हैं, फैनली उन में से जो कंटेश्टन इस हफते घर से बेकर हो जाएगा, उसका नाम सामने आ चुका है जी हाँ आपको बता दें कि एक कंटेश्टन जिसको मेकर्स घर से बाहर करेंगे उसका नाम पूरी तरह से लीक हो चुका है और वो नाम सुनकर आप काफी ज़ादा हैरान हो जाएंगे लेकिन आपको बता दें कि ये जो ऐलिमिनेशन होने वाला है ये वोटिंग के आधार पर बिल्कुल भी नहीं होने वाला है जी हाँ आपको बता दें कि वोटिंग चारों मेंसे किसी भी कंटेशन को चाहे कितनी जादा भी मिली हो लेकिन मेकर्स ने अब उस कंटेशन का नाम तै कर लिया है जिसे वो इस हफते घर से बेगर कर देंगे सीधा सीधा बाहर जाने का दरवाजा दिखा देंगे ऐसे में क्या है उसका नाम कौन सा है वो कंटेशन चलिए आपको बताते हैं लेकिन इस से पहले चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें तो चलिए बात करते हैं उस कंटेशन की जो इस हफते घर से बेगर हो जा예요 आपको बता दें कि बिग बॉस को शुरू हुए अभी पूरे दो महीने हो चुके हैं ऐसे में अभी तक सिर्फ 4 ही ऐसे कंटेशन हैं जो घर से बेगर हुए हैं ऐसे में घर में 12 कंटेशन मुझू हैं क्योंकि वोटिंग लाइनाप बंध हो चुकी है तो पहले नंबर पर अब हर बार की तरह mc10 नहीं है क्योंकि सुंबुल टोकिर खान ने वोटिंग में mc10 को पीछे छोड़ दिया है बात करें दूसरे नंबर के कंटेक्शन की तो दूसरे नंबर पर है mc10 जिने अच्छी खासी वोटिंग मिलती हुई नजर आ रही है तीना दत्ता जी हां टीना दत्ता इन चारों में से तगड़ा सपोर्ट दे रहे हैं काफी बाइसनेस चल रही है इसलिए निम्रित वे सफते बेगर नहीं होने वाली है बात करें टीना दत्ता की तो अब सिरजिता डे घर में आ गई है तो सिरजिता और टीना दोनों की गेम अब काफी इंटरस्टिंग होगी तो दो से तीन अच्छी खासी आ रही है इसलिए मेकर्स उसे चाह कर भी बाहर नहीं निका सकते अब बचते हैं जी एमसी स्टैन जी हाँ आपको बता दे कि मेकर्स ने अब टैक कर लिया है कि इस हफते और कोई नहीं बलकि एमसी स्टैन घर से बेगर हो जाएंगे और ये एक वोलेंटरी एकजिट होगी यानि सलमान खान सीधा सीधा एमसी स्टैन से पूछेंगे कि एमसी आपका आखरी फैसला क्या है क्योंकि आप काफी दिन से कह रहे हैं कि मुझे बाहर जाना है आपको रहना है जिस पर एमसी स्टैन कहेंगे कि सर मुझे घर जाना है तो अब इस बार एमसी स नियूस के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें